सुनो एक लास पानी देना क्या? एक लास पानी ले आओ ना तो मैं आपकी नौकरानी हूँ और ना ही आपका छोटा भाई जो आपका हुकम सुनते ही दोड़ कर आपके लिए गलास पानी ले आओ मेरे बाप के घर में मेरे एक इशारे पर दसो नौकर हाथ बांदे खड़े रहते थे ये मत भूले के मैं एक अमीर बाप की एक लोटी बेटी हूँ आप तो उमर में बड़े हैं न? किस से किस तरह की बाद की जाती है तनी तमीज तो आपको आनी चाहिए माइंड एट मालिक चोटी बाओ की बात का बुरा मत मानना नादान है, बच्ची है कलती हमारी है मुनीम जी हमने ऐसी लड़कियों काम करने वो कहा जिसे काम करने की आदत ही नहीं है बड़े भया, पानी अबकुल वो ट्रैक्टर रिपेर करवा लिया न? जी करवा लिया प्राइब बड़े लिया इसे मैं फेक देता हूं बड़े भया आप चाहिए उनिम जी, जो राम प्रसाद की बेटी की शादी के लिए जेवर देने के लिए का अधा भिजवा दिया जी हा मालिक शहर में रहकर यही बत्तम मिजजर ओच्छी अरकदे सीख्या आपने अपने इसे बड़ों का लिहास कने नहीं आता आपको किस से कह रहे हूं तुम आप से कह रहो औरत पैदा हुई है तो औरत की तरह रहना सेख्ये मीना नाकुर तुम अंगर जाओ पागल होगे हो तुम औरत होकर एक मर्द पर हाथ उठाते हो इतनी उची घराने की बहु होकर ऐसी नीच हरकत शर्मे आई तुम्हें कौनसा उच्छा घराना यह यहाँ सिर्फ एक आदमी राजा है और बाकी सब उसके घुलाव मीना चलाइए मत आप तेरी सास नहीं है जिस सर आप इस गर की बहु है वैसे मैं भी हूँ बहु हो तुम बहु की मर्यादा में रहो मर्यादा की रसी में तो आप जैसी जाहिल और गवार ओरते बनती है मुझ जैसी पड़ी लिखी मॉर्ण जमाने की लड़की नहीं अदे जो के जी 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 जाती है मॉर्ण जमाने की औरत भी औरत ही होती है उसे भी मर्धी ब्याकर ले जाता है मर्ध को भी आकर बोनी ले जाती जमाने खयाल और लिबास बदल देते हैं औरत की शरीर की बनावट नहीं लोग तुम्हारे खयाल की लड़कियों को लज़त का सामान भले ही समझते हो इज़त की काबिल कोई नहीं समझता इज़त आज भी उनी औरतों की होती है जिनके आँखों में हया हो लाज हो, शर्म हो हमने कहते हैं कि तुम बंदिशों में रहो लेकिन अपने दाइरे की सीमा को मत भूलो लड़की जब अपने माबाप पे घर होती है तब उसकी कांधों पर अपने ही घर की इज़त का बोज होता है लेकिन जब वो बहु बनकर ससुराल जाती है तब उसकी कांधों पर एक नहीं दो परिवारों की इज़त का पोज होता है आज जिस तरह तुम्हें नकुल को तमाचा मारा है अगर उसी तरह उसका भी हाथ उन्चाता तो तुम्हारी क्या इज़त रह जाती कभी सोचा तुमने क्या बात है मिना क्या हुआ बावी कुछ नहीं मिना कह रहे थी कि उसे खाना बनाना नहीं आता हमने सुचा कि दो-चार खरी-कोटी सुनानी से ही सीखीगी तो सुना दिया भस रोने लगी क्यों अर्जुन हमें तुम्हारी बीवी को डाटने कभी हप ने क्यों नहीं आप हमारी भावी माँ है आप मार सकती हैं डाट सकती हैं कुछ भी कर सकती है मैंने भूल की जो मैं लोगों के बीचा गई मेरी तो इस घर में कोई इस्थ ही नहीं है जब देगो तो सब मेरी इंसल करते रहते हैं मैं कबसे रो रही हूँ तुम पूछ भी नहीं रहो कि मैं क्यों रो रही हूँ बेकार रो रही है तो कौन पूछेगा अच्छा तो मैं तुम्हारे लिए और इस घर के लिए बेकार हो गई हूँ अरे बेकार तो तुम हो गई अपने परिवार की बीज में रहकर तो उसका नदीजा तुम्हें भोगतना पड़ेगा तो फिर ठीक है अब मैं तुम्हारे साथ तब भी रोंगी जब तुम मेरे साथ मेरे डाडी के घर रोगे हमारी मिना बहुत प्यारी बच्ची है लेकिन उसमें आभी भी बच्पना है हमारे तोर तरीकों को ने जाते हैं लेकिन आस्ता आस्ता हम उसे सब सिखा लेगे बड़े भाईया ये अपने घर जाना चाहती है जाना भी चाहिए चार-पांच महिने हो गए मैं के की याद भी आती हो कि इसे और अरजुन तुम्हारे ससूर जी तुम्हें कई बार बुला चुके हैं तुम भी कुछ दिनों के लिए हो आओ तुम्हारा मन भी बहल जाएगा अगर ये वापस लौटने के लिए जारी होती तो मैं जरूर जाता अगर ये तो हमेशा के लिए इस घर से जारी है कैसी बाते कर रहे हो अगर तुम दोनों के खायलात एक दूसरे से नहीं मिलते तो इस मामले को घर की चार दिवारी में बैटकर आपस में सुलजा लेना चाए बहु शेर की पड़ी लिखी लड़की है उसे गाउं की रिदी रिवास के बारे में क्या मालूं ये तो तुम्हारा फर्ज बनता अरजुन के तुम उसे हमारे तौर तरीके सिखाओ सिखाने से कोई फाइदा नहीं पड़े भईया ये खुद को इस माहल में डालना ही नहीं चाहती इसली भेज रहा हूं अच्छा तो तुम ने फैसला भी कर डाला पड़े भईया बात ये है कि मैंने मीना को तुम बहुत समझदार भी हो गयो ना तो फिर तुम्हें इतना दो समझ लेना चाहिए अगर भव अपने आपको बदल नहीं पा रही है तो तुम भव के मताबक बदल जा आखिर वो तुमारी पत्नी है उसका साथ देना तुमारा धरम है तुमारे भरोशई तो उसने अपनी सारी जिनगी सौंपती तुम्हें अर्जुन मेरे दर पर तुम तड़ब उठोगे तुम्हें तकलीफ होगी तो मैं रो दूँगा क्योंकि हम दोनों एक ही मा की संतान है फून करिष्टा है हमारा मगर पत्नी का नाता उसे कही ज्यादा गहरा होता है क्योंकि उपराय घर से आकर अपनों से कही ज्यादा अपनी हो जाती है परशाई बन जाती है हमारी पत्नी शरीर है तो पत्नी उसकी आत्मा है पत्नी ही पत्ती के जीवन को सही अर्थ दे थी उसे काम्याब बनाती पत्नी की बेर पत्ती, बेजान और बेमाने हो जाती है अगर आज तुम अपनी पत्नी को हमेशा के लिए उसके मैखे छोड़ाओगे तो ये कहा हो, ये समाज क्या काएगा हमारे बारे में जड़ा सोचो अर्जुन, यहाएकि सिंगासन पर बैठकर जो लोगों के अच्छे बूरे का फैसला करता है अगर उसी के घर में ना इंसाफ ही होगी, तो लोग हसेंगे हम पर किसी को मू दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे हम बड़े वहिया, मुझसे भूल हो गई, मुझे माफ कर किशे लिए मुनीम जी, जी मालिक, जाइदाग के दस्तावेज लाइए जी अभी लाया बहू, पती ही पत्नी की असली शक्ती होती है हमारे पुर्खों ने कुल दरम पत्नी के बारे में कहा है जो पती के काम में उसकी मददकार हो उसे अच्छी सलाद है जो दासी की तरह उसकी सेवा करे माँ की तरह उसे खिलाए पिलाए लक्षमी का रूप और धर्टी की तरह उसमें सहिन शक्ती हो वही आदर्श पत्नी होती है और अध की सोच मर्द का मुकतर बनाती है वो जब बनाने पर आती है तो कुटिया को महल कर देती है और जब बिगारने पर उतरती है तो महल को मिट्टी का ठेर बना देती है मालिक ये जाइदाद के दस्तावेज है हमारी जमीन जैदाद कहां कहां है और कितनी है उसका हिसाब किताब ना बाभुजी को मालम था ना हम तीनों भाईयों को मालम था बहु तुम पड़ी लिखी हो आज से इसका हिसाब किताब तुम देखोगी लक्ष्मी जी अपनी चाविव गुच्छा और ये कागजाद बहु को देदो आज से तुम इस घर के मालकिन हो तुम जहां कहोगी किस कागस पर कहोगी हम तीनों भाई चुप चाप आँख बंद करके दस्कत कर देंगे कैसा कहोगी वैसा ही करेंगे अजही की बिंती है बहु हम तीनों भाईयों को अलग करने का ख्याल अपने मन में कभी आने मत देना बहुत अच्छा किया तुमने बहु बहुत अच्छा किया हनके इनकी आँकों में आँसो देखने के ऌमने सपने में भी उमीद ने की तीन लिकिन तुमने हमें दिखा दे बहुत अच्छा किया थी opin बहुत अच्छा किया थी मिना, मिना, क्या हुआ अपा हो, मिना, मनी जिल जिल से दॉक्टर के बुलाइए खबराने की कोई बात नहीं, ये मा बनने वाली है आप लोग यहीं ठेरिये, मैं ठाकुर साब से मिल कर आता हूँ डाड़ी, डाड़ी, कैसी हो बैटी, वाज प्लेजन सप्राइज, आने की खबर भी नहीं की ठाकुर साब, पाए लगो संधी जी आप, अचानक यहां कैसे, तश्यूर रखिये, बैचिये न आपके बराबर बैटने की, मैंने कभी गुस्ताखी नहीं की तो आज कैसे करूँगा बहुत दिनों बाद हम लोग मिल रहे हैं, कईया आपका कारोवार कैसे चलवाए आपकी किरपा और आशिरवास से ठीकी चल रहा है दिल्ली में इंडस्ट्रीज मिनिस्टर के साथ कब की अपाइटन लिए कल सुबस ग्यारा बज़े सर, इंकम टेक्स केस का वकील ने कहा है कि 15 तारिक की हेरिंग में ममला क्लियर हो जाएगा आज एक्सपोर्ट का माल जपान के लिए जाहस से रवाना हो जाएगा जी हाँ सर नमस्ते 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 अरे दिनाना जी आप लोगों नहीं यहाने की तकलिफ क्योंकि मैं आपकी संस्था के लिए गुवर्णर साब से बात कर चुका हूँ आपका काम हो जाएगा धन्यवाद आपके बहुत हो जाएगा अरे गोपिना जी होम मिनिस्टर ने वादा किया कि आपके भाई का ट्रांसफर जल्दी ही हो जाएगा तैंक यू सर्थ डैरी, गुद मॉर्निंग डैरी गुद मॉर्निंग माई चाइल्ड आप कहीं जा रहे हैं क्या हाँ बेटी एक ज़रूरी काम से दिल्ली जा रहा हूँ अपना ख्याल रखना हा ओके बाए बास में फेट्टर के लिए जमीन देखने आया था सोचा आपके दर्शन करता चलू अब इजासत दीजिए इतनी जल्दी कैसे जा सकते हैं आप वो जन तो करते चाहिए माफ कीजिए आप तो जानते ही है बाद बेटी के घर का खाना तो क्या पानी भी नहीं पी सकता शेहर में रहकर भी अभी भी आप इन बातों को मानते हैं चाहर में रहूं या गाओं में मैं अपनी परंपर और संसकार कैसे भूल सकता हूं आखिर मैंने इसी मिट्टी में जर्म लिया है अच्छा चलता है आज़ी कम से कम बेटी से मिलकर उसकी खुशलता तो पूछ लीजे ये क्या कह रहे हैं आप मैं इतना उच्छा नहीं हूं कि अपनी बेटी की कुशलता पूछ कर आपका अपमान करूँ ठाबर साब ये थो मेरी बेटी का सुभागय थी वो इस मंदर जैसे पवित्र घर में पहू बन कर आई अब फिर आपकी छदर चाह में तो वो पुशल होगी राम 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 तेटे जिस तरह तुम महके में चैकाती रही हूं न वैसे ही अपनी ससुराल को भी महकाती रहना जी आप तो उमर में बड़े हैं न किस से किस तरह की बात की चाहती है एतनी पमीज तो आपको आनी चाहिए माइंडेच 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 मुझे माफ कर दीजे क्या हुआ मुझे माफ कर दीजे अपने बापों का फ्रहुजद कर रे हूं अपने पापों का प्रहई हूं बड़े भाज कुछ। मेना चिलो तुम ऐसे निवदना चाहिए इसे बचे पर असर बढ़ेगा पेटे मैं आपकी भिदय होती भी आपने जीठानी की जगा मा बनकर मेरी गलतियों को बर्शित किया और मैं आप भागनापकी मेजिन नबन सकी मुझे माफ कर दीजे अब चुबी होचा तो हमने कब तुमारी बात का बुरा माना होची रोते नहीं रुट हुट रुट हुट